नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। पेंशन से जुड़ा हुआ लेटेस्ट न्यूज़, ताज़ा अपडेट एक बार फिर से आप सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। आज की यह जानकारी सभी पेंशन लाभार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज़रूरी है। अपनी पेंशन बचाने के लिए 30 सितंबर से पहले पूरा कर ले यह काम। जी हाँ दोस्तों, कुछ महत्वपूर्ण कार्य है आपकी पेंशन से जुड़ा हुआ। यदि आप यह कार्य नहीं करते हैं तो जो आपकी पेंशन है वह रद्द हो सकती है, हमेशा के लिए बंद या कैंसिल भी हो सकती है। अब कौन सा कार्य आपको करना है, कहाँ पर आपको जाना है, इस वीडियो के माध्यम से आप जानने वाले हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। समाज कल्याण अधिकारियों द्वारा एक बड़ा अपडेट जारी किया गया है। यह बड़ा अपडेट उन सभी पेंशन लाभार्थियों के लिए है जिनकी पेंशन किसी न किसी कारण वजह से रुकी हुई है। बैंक खाते में तीन हज़ार रुपये, एक हज़ार सात सौ रुपये, एक हज़ार पाँच सौ रुपये या फिर दोस्तों दो हज़ार, दो हज़ार पाँच सौ रुपये जो पेंशन किस्त है रुकी हुई है, बैंक खाते में नहीं पहुंच पा रही है। किसी के दस्तावेजों में नाम में गलती हो रही है तो किसी के बैंक विवरण में गलतियां हो रही है। सभी पेंशन धारकों के कुछ महत्वपूर्ण कार्य करना है जिसे पूरा करके वह अपनी पेंशन प्राप्त कर सकते हैं। यदि नहीं करेंगे तो उनकी पेंशन पेंडिंग में रखा जाएगा, बैंक खाते में पेंशन किस्त ट्रांसफ़र नहीं की जाएगी। यदि आप यह कार्य नहीं कर सकते, आप यह कार्य नहीं कर पाएंगे तो जो आपकी पेंशन है वह हमेशा के लिए बंद की जा सकती है, रद्द भी की जा सकती है। अधिकारियों द्वारा यह भी बताया गया है कि आप प्रदेश राज्य के किसी भी जिले के पेंशन धारक हो सकते हैं। यदि आपने भी अभी तक अपना आधार प्रमाणीकरण नहीं कराया है तो आपकी पेंशन को रोक लिया जाएगा, बैंक खाते में ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा। जब तक यह कार्य आपका पूरा नहीं होगा आपके बैंक खाते में पेंशन की कोई भी किस्त ट्रांसफ़र नहीं की जाएगी। वर्तमान में प्रदेश राज्य के 30 लाख से ज़्यादा विधवा पेंशन धारक हैं जिन्होंने अपना आधार प्रमाणीकरण नहीं कराया है।
इसके साथ ही अठारह लाख से ज़्यादा वृद्धावस्था pension धारक है जिन्होंने अभी तक अपना आधार प्रमाणीकरण का कार्य नहीं कराया है, उनका शेष बचा हुआ है। उन्होंने बताया कि वित्तीय यानी कि वर्ष 2022-23 में जो आवेदन करता है अपनी pension बनवा रहे हैं, उन्हें यह कार्य करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। जी हाँ दोस्तों, जो वर्ष 2022 के अंतर्गत अपनी pension बनवा रहे हैं, जो नए आवेदन करता है अपनी pension बनवा रहे हैं, उन्हें यह कार्य करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आवेदन करते समय उनका यह कार्य कंप्लीट हो जाता है। यदि आप दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था कोई से भी pension धारक हैं और उत्तर प्रदेश राज्य के अधीन आते हैं, उत्तर प्रदेश राज्य में रहते हैं, आपका भी यदि pension का आधार प्रमाणीकरण पूरा नहीं हुआ है अभी तक, तो दोस्तों आपको करना है। यदि पेंडिंग में एक बार आपका पेंडिंग में चला गया तो आपको जल्द से जल्द अपना आधार यानी कि अपना आधार कार्ड, फोटोस्टेट, पासबुक यानी कि जिस बैंक में आपकी pension आती है उस बैंक की पासबुक, पासबुक की फोटोस्टेट, अपना मोबाइल नंबर, इन तीनों दस्तावेजों की छाया प्रति यानी कि आपको फोटोस्टेट करा लेनी है और अपने निकटतम जो आपके नज़दीकी है, आपका जो ग्राम पंचायत है या आपका विकास खंड है, नगर पालिका या फिर नगर पंचायत आयोजित हो रहे शिविरों में आपको जल्द से जल्द यह अपने दस्तावेज जमा कर देने होंगे। जैसे ही अपने आप ये तीनों दस्तावेज जमा कर देते हैं, अपना आधार कार्ड, मोबाइल नंबर और दोस्तों पासबुक की फ़ोटोस्टेट, इन तीनों दस्तावेजों की फ़ोटोस्टेट यदि आप जमा कर देते हैं, कुछ दिनों के अंदर ही आपका आधार जो प्रमाणीकरण है, जो आपका स्टेटस पेंडिंग दिखा रहा है, वह पूरा हो जाएगा। आधार प्रमाणीकरण कार्य करने की अंतिम तिथि अब सरकार द्वारा 30 सितंबर निर्धारित कर दी गई है। दोस्तों पहले 25 सितंबर रखी गई थी, लेकिन उसे बढ़ाकर अब 30 सितंबर सरकार द्वारा निर्धारित की गई है। आपको 30 सितंबर से पहले यह कार्य पूरा कर लेना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र व राज्य सरकार के अंतर्गत सभी लाभार्थियों की pension फिर से शुरू हो जाएगी। फिर मैं फिर बैंक खाते में pension की तीन तीन हज़ार रुपये जो किस्त है वह मिलना प्रारंभ हो जाएगी। सिर्फ और सिर्फ उसे इस बार यह लाभ मिलेगा जिन्होंने अपनी pension का ई के वाई सी पूरा करा लिया है या तीस सितंबर से पहले पूरा करा लेता है, तो उनको यह लाभ तीन तीन हज़ार रुपये किस्त मिलना प्रारंभ हो जाएगी। यदि किसी pension धारक की किस्त रुकी हुई है तीन महीने की या छः महीने की, उसको यह लाभ एक साथ दिया जा सकता है सरकार की तरफ से। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है।
लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।